हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं आशु ठाकुर Dwarka homes में आपका सबका स्वागत करता हूं। तो आज मैं आपको ले आया हूं Sanmati apartment sector 6 में है, वेल मेंटेन सोसाइटी है और काफ़ी ब्रॉड रोड्स देख सकते हैं। ये अंदर का पार्क मिल जाएगा, एक्सटीरियर लुक भी देख सकते हैं, काफ़ी वेल मेंटेन है सोसाइटी और इस टाइप की सोसाइटीज़ Dwarka में कम है। तो ये अच्छी सोसाइटी है। सामने आपको गेट दिख सकता है, सोसाइटी का एंट्रेंस गेट है। जिन लोगों ने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और फ्रेंड सर्कल फैमिली सर्कल में शेयर भी कर दें। तो ये काम किया हुआ फ्लैट है। ये सबसे पहले इस फ्लैट में स्टोर रूम देखें तो थ्री बी एच के के साथ ये स्टोर है। तो इसके साथ आपको ये पूरा काम किया हुआ स्टोर मिलेगा, वार्डरोब भी मिल जाएगी इस स्टोर रूम में। इसको आप मंदिर बना लें चाहे स्टोर बना लें। ये हमारा लिविंग और डाइनिंग, तो ये देख सकते हैं ये हमारा लिविंग एरिया, काम चल रहा है इसमें, फिनिशिंग वर्क में ही है, फिनिशिंग होने वाली है। तो थोड़ा बहुत जो लकड़ी का काम बचा हुआ है वही हो रहा है। तो ये आपको लिविंग एरिया मिलेगा, लिविंग रूम। इसके साथ ही आपको सामने बड़ी बालकनी मिलती है। तो ये आपको बड़ी बालकनी मिलती है। बालकनी अगर दिखाऊं आपको तो इस टाइप से ये आपको बालकनी मिलेगी। यूपीवीसी की आपके डोर्स लगे हुए हैं सारे और ये आपको यहाँ पर बालकनी मिलेगी। और ये पूरा इस तरह से ट्रीज़ एंड ऑल यहाँ पर है, तो प्रॉपर एयर और वेंटिलेशन अच्छी आती है। तो society flats में वैसे भी वेंटिलेशन की इशू होता ही नहीं है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरा फॉल सीलिंग किया हुआ है, सारा काम इसमें नया हो रहा है और ये पीयू पॉलिश का काम चल रहा है। यहाँ पर आप देख रहे हैं जो डोर्स एंड ऑल है, इन पे पीयू पॉलिश का काम चल रहा है। ये आपका डाइनिंग, तो ये देख सकते हैं आप डाइनिंग एरिया, इसमें भी फॉल सीलिंग का काम आप देख सकते हैं डाइनिंग। और डाइनिंग के साथ काफ़ी बड़ा डाइनिंग मिलता है और इसके साथ ही मिलती है आपको ये किचन। किचन का साइज़ देखें, पूरा रूम जितना किचन है इसमें। तो इसीलिए जो लोग थ्री बी एच के देख रहे हैं Dwarka में तो जल्दी ले लें, क्योंकि डी डी ए स्कीम जो सक्सेसफुल रही है उसके बाद से प्राइजेस बहुत हाई हो रहे हैं और बढ़ रहे हैं प्राइजेस। तो ये किचन के बाद ये इसका फर्स्ट बेडरूम आप देख सकते हैं। तो ये फर्स्ट बेडरूम, इसमें भी फॉल सीलिंग डिज़ाइन काफ़ी अच्छा हो रखा है और वार्डरोब सामने मिल जाएगी। और ये इसकी सेकंड बालकनी देखो, इसका साइज़ भी काफ़ी बड़ा है। तो ये प्रॉपर इतनी बड़ी बालकनी, इसमें वॉशिंग एरिया भी है आपका, तो ये वॉशिंग एरिया भी आप बना सकते हैं। सो ये वॉशिंग एरिया देख लिया आपने, ये फर्स्ट बेडरूम पूरा देख लो। इसके साथ ये एक वॉशरूम मिलता है, इसमें ये भैया काम कर रहे हैं अभी। तो ये आपको वॉशरूम मिलेगा, इसमें जो फिटिंग्स लगनी है तो वो फिटिंग्स का काम चल रहा है, सैनिटरी। तो ये फर्स्ट वॉशरूम भी देख लिया आपने इसका, और काफ़ी अच्छा काम कराया हुआ है इस फ्लैट में। ये इसका सेकंड वॉशरूम है, ये भी देख लो, ये कॉमन भी है और एक बेडरूम से अटैच भी है। तो ये सेकंड वॉशरूम इसमें, और ये इसका सेकंड बेडरूम। तो तीन तो इसमें बालकनी है, अभी एक बालकनी और है वो भी दिखाऊंगा आपको। तो तीन बालकनी वाला फ्लैट्स बहुत कम है Dwarka में, वो भी अच्छी बड़ी बड़ी बालकनी है। तो कई फ्लैट्स में तो बस खड़े होने की जगह होती है, इसमें अच्छी बालकनी है, बड़ी है काफ़ी। ये इसका थर्ड रूम, और थर्ड रूम में भी आप देखें काफ़ी अच्छा फॉल सीलिंग का वर्क कराया हुआ है और ये आपको वार्डरोब भी काफ़ी डिज़ाइनर मिलेगी इसमें।
तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दें और सर्दी बहुत है तो आराम से रहें और हैप्पी लोहड़ी, आज लोहड़ी भी है तो आप सबको। और ये इसमें आप देखें, ये इसकी बालकनी मिलती है आपको, तो ये आपको बालकनी मिलेगी इसमें एक और थर्ड बालकनी, और ये भी पार्क फेसिंग बालकनी है, तो ये अमेजिंग व्यू मिलेगा। तो यहाँ पर कोई इशू ही नहीं है आपको, मतलब धूप का भी कोई इशू नहीं है इस फ्लैट में, नहीं उधर नहीं आएगी तो दूसरी तरफ आएगी, दूसरी तरफ नहीं तो इस तरफ, किसी ना किसी बालकनी में आपको धूप मिलनी ही मिलनी है। तो ये पूरा गार्डन व्यू आपको फ्लैट, इसकी आस्किंग है दो करोड़ पैंसठ लाख रुपए, two point six five C R. Thank you so much, visit ज़रूर।